हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में देखेंगे अगर हमारे पास iphone है और चोरी हो जाता है तो हम उसे जल्द से जल्द कैसे ढूंढ सकते हैं। उसके लिए अगर जो iphone यूज़र है उनके फ़ोन में एक एप्लीकेशन होती है फाइंड माई करके, तो आप उसके ज़रिए भी ढूंढ सकते हैं और सेम प्रोसीजर रहेगा। अगर आपके पास कोई सेकेंडरी iphone नहीं है तो उसके लिए आपको क्या करना है, उसके लिए आपको गूगल पे जाकर क्लिक कर देना है और जैसे ही आप गूगल पे क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको टाइप करना है iCloud.com। आप iCloud.com जैसे ही आप यहाँ पर टाइप कर देंगे iCloud.com सबसे पहली साइड पे आपको क्लिक कर देना है और आपकी जो एप्पल आईडी डिवाइस में अवेलेबल थी, जो लॉस्टेड डिवाइस है, उसे यहाँ पर साइन इन कर लेना है। जैसे ही आप इसे यहाँ पर अपना एप्पल आईडी टाइप करेंगे और साइन इन करेंगे तो आपके जितने भी डिवाइस उस एप्पल आईडी से जुड़े हुए थे, चाहे वो मैकबुक हो, आईपैड हो या कोई भी डिवाइस हो, चाहे वो ऑफलाइन हो चाहे वो ऑनलाइन हो, वो सारे डिवाइस यहाँ पर आपको शो करेंगे। आपको यहाँ पे ओल्ड डिवाइस पे जैसे ही आप क्लिक कर देंगे यहाँ पर सारे डिवाइस आपको अभी दिख रहे होंगे। जैसे आपने ऑल माई डिवाइस पे क्लिक किया, सारे डिवाइस आपको दिखने चालू हो गए। तो जो लॉस्टेड डिवाइस है उस पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको लॉस्ट डिवाइस पे क्लिक करते ही तीन ऑप्शन दिखेंगे, प्ले साउंड, लॉस्ट मोड और इरेज iphone. तो इसमें से आपको लॉस्ट मोड पे क्लिक करना है। लॉस्ट मोड इसलिए दिया गया है कि सामने वाला जैसे ही किसी वाईफाई जोन में या डेटा जोन में आएगा, वहाँ पर एक पॉपअप ड्रॉप होता है, जैसे हमारा ओटीपी का हो गया या मैसेज का जो हमारी स्क्रीन पे पॉपअप ड्रॉप होता है, एक वैसा मैसेज ड्रॉप होता है। अगर वो किसी सॉफ्टवेयर कंपनी या किसी दुकान के पास, दुकानदार के पास जाएगा और वो अपने सिस्टम से कनेक्ट करेगा तो उसको ये मैसेज ड्रॉप होगा। तो उस मैसेज में आप जो भी चाहे वो लिख सकते हैं। उसके लिए हम अभी देखते हैं कैसे। आपको लोस्ट मोड पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस लोस्ट मोड पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको सबसे पहले आपका मोबाइल नंबर मांगेगा जिस पे आपसे कोऑर्डिनेशन किया जा सके। आप उस नंबर को यहाँ पर टाइप कर सकते हैं। टाइप करते ही आपको नीचे का ऑप्शन दिया जा रहा है नेक्स्ट, उस पर क्लिक करना है और यहाँ पर एक मैसेज लिख सकते हैं। जैसे यहाँ पर ऑलरेडी लिखा हुआ है this iPhone has been the lost, please call me. तो यहाँ पर आप अपना एक सेकेंडरी नंबर दे सकते हैं या दो तीन नंबर और ऐड कर सकते हैं या आप कुछ एडिशनल ऐड कर सकते हैं कि भैया मैंने ऑलरेडी पुलिस कंप्लेंट कर रखी है, या फिर अगर आप मुझे फ़ोन देंगे तो मैं आपको कुछ गिफ्ट दूंगा, या प्लीज़ मेरा फ़ोन दे दीजिए। जो भी आपको इसमें मैसेज पहुँचाना है वो आप पहुँचा सकते हैं। इसके लिए हमने अभी अपनी जो एप्पल आईडी डाल रखी है उसके ज़रिए हम अपने फ़ोन को देखते हैं हमारे iphone पर क्या पॉपअप आया है। अभी उसके लिए हम अपना कैमरा ओपन कर रहे हैं। जैसे अभी जैसे आपने देखा, अभी मैंने यहाँ पे अपना iphone डाला तो मेरे को यहाँ पे मैसेज दिख रहा है, this iPhone has been the lost, please call me. तो ये मेरे नंबर दिखने लग गए। तो इसी तरीके से आप भी अपने फ़ोन को ढूंढ सकते हैं। Thank you friends.